है आप सभी का एक बार फिर से। तो यहाँ पर हम जैसा कि कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं और उसी के साथ हम उसके एक्सप्लेनेशंस को देखते हुए हम अपने कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं। तो उसी क्रम में जो आज हम यहाँ पर क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, तो जैसा कि बहुत सारे बच्चों की ऐसी क्वेरीज थी कि सर आप JNUEE का जो एग्ज़ाम होने वाला है आप उसके रिगार्डिंग कुछ बता सकें। तो मैंने यहाँ पर JNUEE के पेपर जो कि पिछले साल बायोटेक्नोलॉजी का पीएचडी एंट्रेंस का पेपर था, तो ये मुझको मिला। तो खैर इसके रिगार्डिंग हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। तो हालांकि ज़रूरी नहीं है कि इसके सारे क्वेश्चंस मेरे पास हो या फिर इसके अलावा और भी जो आपके स्ट्रीम होते हैं लाइफ साइंस, बायोकेमिस्ट्री वगैरह, बट आपको यहाँ से इतना देखने को मिलेगा कि इनका लेवल कैसा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक अच्छा खासा लेवल है JNUEE के एग्ज़ाम का, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, भारत की जो टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज़ में JNUEE जो होती है वो आती है। तो इनका पेपर भी अच्छे खासे लेवल का है, क्योंकि पिछले साल यहाँ पे 21 सितंबर को ये पेपर हुआ था, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे कुछ इसके क्वेश्चंस को देखते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे, जैसा कि पिछला लेक्चर अगर आपने देखा होगा तो हमने dbtjrf के क्रम में आपको जेल क्रोमेटोग्राफी पढ़ा दी है। तो आपसे अपेक्षा है कि आपने वो वीडियो जरूर देखा होगा, नहीं देखा है तो उसको जाकर जरूर देखिए। और मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, ये क्वेश्चन से आप नहीं बच सकते हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में तो मिलेंगे ही मिलेंगे, इसके अलावा आपको इंटरव्यू में भी ऐसी अपेक्षा की जाती है कि आप इसका आंसर कैसे दे देंगे, वर्बली दे देंगे, समझ रहे हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको आपको ध्यान रखना होगा। तो इस पे कमांड भी बना लेंगे तो बढ़िया होगा, जो जिन चीज़ों से लोग डरते हैं उन चीज़ों पे आपका कमांड हो जाएगा, राइट। तो हमने कल आपको कुछ कॉन्सेप्ट दिया था, तो यहाँ पर ऐसा ही एक क्वेश्चन JNUEE में भी पूछा गया है। तो यानी कि उस पार्ट को अगर आप तैयार करेंगे हमारे माध्यम से तो आपका dbtjrf में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आपका JNUEE में भी ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो एक तीर से आपके कई निशाने लगेंगे। तो उसी चीज़ को फॉलो करते हुए जैसा कि यहाँ पे बोला गया है, प्रश्न क्या कह रहा है इसको समझ लेते हैं कि आपका 200 केडीए प्रोटीन है जो कि प्योरीफाइड किया गया है साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी से। यानी कहने का मतलब है जब भी आप क्रोमेटोग्राफी करते हैं तो हमने बताया था कि आपको मतलब एक बेसिक कॉन्सेप्ट मैं आपको वापस से रिकॉल करा देता हूँ, हालांकि हम केवल उसको कोरिलेट कर रहे हैं, वो एज अ ट्रू कॉन्सेप्ट के फॉर्म में नहीं है, समझ रहे हैं। आपके क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैंने वो कॉन्सेप्ट आपको दे रखा है, राइट। तो कॉन्सेप्ट मैंने क्या दे रखा है <coughs> समझिएगा। जैसा कि आप जब जेल चलाते हैं तो हाई मॉलिक्यूलर वेट आपका ऊपर रहेगा, मान लीजिए कि 125 केडीए ऊपर रहेगा और 18 केडीए आपको नीचे दिखेगा, ठीक है, इतना कॉन्सेप्ट होता है। लेकिन जब आप साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी करते हैं या कुछ भी करते हैं तो 125 केडीए यानी कि जो आपका हायर मॉलिक्यूलर वेट वाला होगा वो सबसे पहले इलूट आउट होगा, ठीक है, और जो स्मॉल वाला रहेगा वो ऊपर फंसा रहेगा। ये जरा सा इसका विपरीत होता है, तो इसको आपको याद रखना होगा, ठीक है। तो खैर ये एक स्टोरी थी जो मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया है। अब यहाँ पर हम इस क्वेश्चन को समझते हैं और सॉल्व करते हैं। तो यानी कि उन्होंने साइज एक्सक्लूजन क्रोमेटोग्राफी किया जिससे इनको पता चला कि 200 केडीए का हमारा प्रोटीन है।
फिर इन्होंने क्या किया है, जैसा आपको ध्यान रखना है कि कौन सा जेल चला रहे हैं, तो यानी कि उन्होंने नॉन रिड्यूसिंग एसडीएस का इस्तेमाल किया, यानी कि उन्होंने बीटा मरकेप्टो इथेनॉल का इस्तेमाल यहाँ पे नहीं किया है। तब इन्होंने जब चलाया तो इनको तीन बैंड देखने को मिले। तो आप यहाँ पे साइड में लिख लीजिए कि नॉन रिड्यूसिंग जब चलाया इन्होंने तब आपको तीन बैंड देखने को मिले, नब्बे को देखने को मिला, अस्सी का देखने को मिला और तीस का देखने को मिला, राइट। और ये दो सौ केडीए का प्रोटीन था, था तो अगर आप इसको जोड़ते हैं तो क्या ये दो सौ आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा। अ, अस्सी में तीस जोड़ेंगे तो एक सौ दस हो जाएगा और एक सौ दस में नब्बे जब आप जोड़ेंगे तो यानी कि ये दो सौ हो जाएगा। तो यानी कि बात सही है, तो यानी कि उसके तीन में टूटा वो, ठीक है। लेकिन जैसे ही इन्होंने रिड्यूस्ड एसडीएस पेज में चलाया, यानी कि रिड्यूस्ड एसडीएस का मतलब है कि आपसे कहा जाएगा तो कभी-कभी आपसे डीटीटी का नाम लिया जाएगा या फिर आपका बीटा मरकेप्टो इथेनॉल का लिया जाएगा। जब वो कॉम्प्लेक्स करेंगे तो क्या कहेंगे, डीटीटी कहेंगे। क्यों कहेंगे? क्योंकि ये ज़्यादा पावरफुल होता है। ये आपको वापस से मैं बता देता हूँ, मोस्ट पावरफुल जो होगा वो आपका डीटीटी होता है। तो जब इन्होंने रिड्यूस्ड कंडीशन में इसको चलाया तो आपको तीन बैंड देखने को मिले, आपको अस्सी देखने को मिला, पैंतालीस देखने को मिला और तीस देखने को मिला, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर अब एक्चुअल में खेल क्या हो रहा है कि आपको अस्सी देखने को मिला, तीस देखने को मिला, लेकिन ये जो नब्बे वाला था यहाँ पर आपको केवल एक बैंड पैंतालीस का देखने को मिला है। तो कहने का मतलब यह है कि यानी कि अभी ये मॉलिक्यूलर वेट पूरा नहीं हुआ है, तो यानी कि ये जो आपका नब्बे वाला था ये आपका डाइमर के फॉर्म में था, ठीक है। तो यानी कि जब ये डाइमर के फॉर्म में था, एक मोनोमर ये हो गया और एक मोनोमर ये हो गया, समझ रहे हैं। तो यानी कि आप इसको ऐसे समझ लीजिए, अस्सी का एक हो गया, तीस का एक हो गया, पैंतालीस वाला जो है वहां पे आपने जब रिड्यूस्ड कंडीशन लगाया है तो उसने डाइसल्फाइड के लिंकेज को ब्रेक किया है, तो यानी कि उसने नब्बे वाले को ब्रेक किया, तो यानी कि नब्बे वाला जो आपका प्रोटीन था ये आपका डाइसल्फाइड से लिंकेज था, ठीक है। तो यानी कि इसमें दो यूनिट्स नहीं होंगी, ये आपका डाइमर रहा होगा, ठीक है। तो इससे आप क्या कह सकते हैं, ये आपका डाइमर हो गया, बाकी रिमेनिंग को भी आप काउंट करेंगे तो ये आपका क्या आंसर बनेगा, टेट्रामर बनेगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे कि एग्जाम में कि आपका डाइमर होगा कि टेट्रामर होगा कि क्या होगा, तो ऐसे क्वेश्चंस को आपको आंसर करना होगा और इनकी आप प्रैक्टिस करते रहिए। तो आशा है कि ये पार्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पर कुछ और पहलू को देखते हैं, जो कि ये एक पार्ट था इम्यूनोलॉजी का। मेरे बहुत सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं, आप वहाँ पे जाके अपने कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने जो क्वेश्चन पूछा है ये थोड़ा हाई लेवल का क्वेश्चन पूछा है, जो कि मैंने अभी आपको नहीं पढ़ाया है और मैं इंतजार में था कि जब ऐसे क्वेश्चंस जब सॉल्व कराएंगे तो हम आपको इसके बारे में बता देंगे। तो यहाँ पे क्या है कि इसको क्वेश्चंस में आपको क्या देखना था कि defect in the transcriptional factor GATA three will affect the release of. तो ये आपका इम्यूनोलॉजी से रिलेशन है। सबसे पहले हम इस टॉपिक को पढ़ लेते हैं। तो जैसा कि आपको पता है model for T helper cell differentiation, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपकी टी सेल्स जो होती हैं ये आपकी दो टाइप की होती हैं, टी हेल्पर होती हैं और टी टाइप साइटोटॉक्सिक होती हैं। जिसके साइटोटॉक्सिक नाम में लिखा है यानी कि वो सेल्स को क्या करेगी, मार देगी, और टी हेल्पर में लिखा हुआ है हेल्पर, तो ये कुछ करती नहीं है, बस ये क्या करती हैं, हेल्प करती हैं, ठीक है।
ताकि इम्यून रिस्पॉन्स अच्छे से आए। तो टी हेल्पर सेल्स जो होती हैं ये कुछ ऐसे साइटोकाइंस, ये कॉन्सेप्ट याद कर लीजिएगा, साइटोकाइंस रिलीज करती हैं जो अल्टीमेटली जाके बी सेल्स को भी एक्टिवेट करेंगी कि आप एंटीबॉडी को सिक्रीट करिए जिससे इस पर्टिकुलर वायरस या पर्टिकुलर पैथोजन को हम हटा सकें, राइट। तो यहाँ पे बहुत ही सुंदर सा डायग्राम यहाँ पे बना है, जैसा कि आपको थोड़ा सा आपको वापस से जाके रिकॉल करना होगा। आपकी naive C D four T cells है, नाइव वर्ड का इस्तेमाल इम्यूनोलॉजी में किया जाता है जिनका किसी भी एंटीजन से इनकाउंटर नहीं हुआ है, ठीक है। ये सब छोटी-छोटी चीजें हैं, एग्जाम में हो सकता है आपसे पूछा जाए इनकाउंटर नहीं हुआ है, तो मैं निगेटिव लगा रहा हूं। इसके बाद जब भी ये एंटीजन को प्रेजेंट किया जाता है तो एमएचसी के फॉर्म में जब आपके टी सेल्स प्रेजेंट करती हैं, antigen presenting cells T cells को दिखाती हैं, तो वो एमएचसी के साथ बाउंड होके आती है। यहाँ पे अगर आपको बाउंस कर रहा होगा तो जाके आप इम्यूनोलॉजी का लेक्चर देखिएगा और फिर आके इस वीडियो को चलाइएगा तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। और बाकी यहाँ पे बहुत ही अच्छे से यहाँ पे क्लियर है। तो जब यहाँ पे एंटीजन इसको दिखता है तो इसके पास चार रास्ते हैं, ठीक है। यहाँ पे डिपेंड करता है कि कौन से बॉडी में आपके इंटरल्यूकिन प्रेजेंट है और कौन सा ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर होता है, और वो ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर स्पेसिफिक होता है जो पर्टिकुलर का मार्कर होता है। तो जैसा कि जब आप पढ़ते हैं तो आपने बेसिकली टी हेल्पर पढ़ा होगा, जो कि आपका टी हेल्पर वन, इसमें क्लासिफिकेशन में आप जाएंगे तो टी हेल्पर वन होता है, टी हेल्पर टू होता है और टी हेल्पर सेवनटीन ये एक नई पॉपुलेशन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर कल को आप रिसर्च फील्ड में जाते हैं तो आपको बहुत सारे ऐसे चीजें देखने को मिलेगी जहां पे टी हेल्पर सेवनटीन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो साइंटिस्ट आपसे इंटरव्यू में इसके बारे में पूछ सकते हैं, राइट। इसके बाद एक सेल्स का पॉपुलेशन होता है जो आपका टी रेगुलेटरी होता है, पर्टिकुलर इसका काम क्या होता है कि इन सब चीजों को बैलेंस करना, राइट। अब क्या है, बात को समझिएगा कि पर्टिकुलर सबके अपने अपने एक ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर होते हैं जिसकी प्रेजेंस में ये पर्टिकुलर पर्टिकुलर टी हेल्पर की पॉपुलेशन में कन्वर्ट होता है। अब इस कॉन्सेप्ट को समझिएगा जिसमें आपका टी हेल्पर सेवनटीन का जो मतलब की फैक्टर होता है वो R O R gamma T होता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। टी हेल्पर टू पॉपुलेशन में जाने के लिए गाटा थ्री जरूरी होता है, इसको याद रखिएगा। टी बेट जो होता है वो आपका टी हेल्पर वन का मार्कर होता है और फॉक्स पी थ्री जो होता है ये आपका टी रेगुलेटरी का होता है। और इसी में आपका टीजीएफ बीटा, टीजीएफ बीटा का मतलब क्या होता है, ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर, समझ रहे हैं। तो ये कुछ चीजें हैं जिसको आपको याद रखना होगा। इसके अलावा आईएल अगर इंटरल्यूकिन के फॉर्म में अगर आप देखते हैं तो I L twelve जो होता है वो टी हेल्पर वन की तरफ लेकर जाता है, फोर जो होता है वो टू की तरफ लेकर जाता है। तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको इसको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर चीज को बार-बार देखेंगे तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। बाकी अब यहाँ पे थोड़ी सी चीज और समझ लेते हैं। टी हेल्पर वन सेल जब पॉपुलेशन बनती है तो ये आपका क्या होता है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है, राइट। और इंट्रासेलुलर बैक्टीरिया और वायरसेस के लिए होता है।
और ये जो पर्टिकुलर चीज़ों को सिक्रीट करती हैं वो आपका टी एन एफ अल्फा होता है और इंटरफेरॉन गामा, ठीक है। इंटरफेरॉन मैंने आपको इस, इसका एक पूरा लेक्चर मिल जाएगा कि इंटरफेरॉन जो होती है वायरस अफेक्टिंग सेल्स रिलीज करती हैं ताकि नियर बाई सेल्स अफेक्ट ना हो सके, बचाया जा सके, ठीक है। तो इसका बहुत ही बढ़िया कॉन्सेप्ट है जो कि मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आप इस चैनल पे नए जुड़े हैं तो जाके उसको रिकॉल कर सकते हैं। तो इंटरफेरॉन गामा कौन रिलीज करता है? टी हेल्पर वन रिलीज करता है। ह्यूमोरल इम्यूनिटी जो होती है, यहाँ पे आपके जो पैरासाइट्स होते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर पैरासाइट्स की जब स्टोरी आती है तो वहाँ पे टी हेल्पर टू की स्टोरी आती है, जैसे आपके फाइलेरिया का वर्म हो जाएगा, ठीक है, या आपके और भी जो भी चीजें होती हैं, तो उस केस में यहाँ पे आपका टी हेल्पर टू पॉपुलेशन जो होती है वो डोमिनेंट होती है, पर्टिकुलर इंटरल्यूकिन से सिक्रीट करती है। यहाँ पे I L four रहेगा। बाकी मैं आपको रटाने के लिए मैं बता देता हूँ, यहाँ को दो दूनी चार कर लीजिएगा, ठीक है। तो दो दूनी चार जब आप करेंगे तो चार ये सिक्रीट भी करेगा और चार से ये बनेगा भी, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। I L five, I L thirty three parasite के केस में यहाँ पे रहेगा, राइट। इसके बाद थोड़ा सा रंग बिरंगा कर देते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आपको क्या है, टी हेल्पर सेवनटीन जो है ये आपका I L seventeen cytokine release करता है, I L twenty two भी रिलीज होता है। बेसिकली ये आपका ऑटो इम्यून डिजीज कंडीशन में एक्टिव होता है। तो ये भी आज आपने नई चीजें समझी। और जब ऑटो इम्यून डिजीज का नाम आया है तो आपको तुरंत जितनी भी ऑटो इम्यून डिजीज है क्यों होती है, ये मैंने आपको बताया था कि आपकी इम्यूनिटी की सेल्स की प्रॉपर्टी होती है कि वो सेल्फ और नॉन सेल्फ में भेद कर सकती है, ठीक है। लेकिन जब अपनी ही सेल्स को अगर आप मारने लगते हैं तो उस कंडीशन को ऑटो इम्यून कहते हैं। और जितनी डिजीज है वो आपके तुरंत दिमाग में आनी जानी चाहिए, ठीक है। तो ये आपका अभी के लिए होमवर्क है। अगर आप इस चैनल को फॉलो करते हैं तो एटलीस्ट पांच ऑटो इम्यून डिजीज के नाम आप अपनी कॉपी पे नोट डाउन करेंगे। अगर आप कर लेते हैं तो वेरी गुड मेरी तरफ से, नहीं कर पाते हैं तो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। तो इसको आपके लिए होमवर्क है, ऑटो इम्यून डिजीज में याद रखना है। बाकी ऑटो इम्यून डिजीज में कौन सी टी हेल्पर सेल्स का रोल है वो आज हमने समझ लिया, टी हेल्पर सेवनटीन का है। इसके अलावा टी रेगुलेटरी सेल्स होती हैं, बेसिकली ये आपका I L ten secrete करती हैं, T G F beta secrete करती है, इम्यून रेगुलेशन में इनका रोल होता है। बाकी मैं इस बात को बोलता हूँ कि यहाँ थोड़ी सी ये अपर लेवल की चीजें हैं, बट ऐसी चीजों को पढ़ने में ही मजा है, ऐसे क्वेश्चंस को ही सॉल्व करने में मजा है कि जो आपको भीड़ से क्या करेगी, अलग करेगी। इसी वजह से मैंने इसको आपको इम्यूनोलॉजी के चैप्टर में मैंने आपको नहीं पढ़ाया था क्योंकि ये लिटिल बिट कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। तो इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब हम वापस से इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, स्टार स्टार इसको मैं दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने पूछा है कि defect in the transcriptional factor GATA three will affect the release of. तो गाटा थ्री किसके इफेक्ट को रिलीज करेगा, यहाँ पे जब आप देखेंगे तो गाटा थ्री जो है, यानी कि गाटा थ्री का रिलेशन क्या था, अल्टीमेटली टी हेल्पर टू बन रही थी और अल्टीमेटली क्या बन रहा था, I L four निकल रहा था, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा आपके लिए यहाँ पे गंदगी हो गई है, इसको क्लीन कर देते हैं। अब आपको दिख गया होगा T helper two GATA three I L four, दो दूनी चार लगाएंगे तो ये वाला कॉन्सेप्ट आपको मिल जाएगा। तो यानी कि इसका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो I L four बनेगा। I L seventeen यहाँ पे दिया है तो इसका ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर याद रखिएगा, R O R gamma T जो होता है वो इसका ट्रांसक्रिप्शनल फैक्टर होता है, और बाकी जो चीजें हैं वो आपको वहां पे दी गई हैं। तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन यहाँ पे डिराइव किया गया था इम्यूनोलॉजी से रिलेशन में। इसके अलावा ये भी क्वेश्चन आपका अपर लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है, जो थोड़ा सा नॉर्मल सॉल्व करने में समस्या आएगी, बट इसको समझते हैं। अब ये भी क्वेश्चन आपका इसी तरीके से इसी कॉन्सेप्ट पर अभी आपका ये सॉल्व हो जाएगा, उसको भी हम देख लेते हैं। आपसे कहा गया है कि you have isolated C D four positive T cells, आपने आइसोलेट किया है, को कल्चर कर रहे हैं मैक्रोफाज के साथ। मैक्रोफाज क्या है आपका? एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स है, फैगोसिटिक सेल्स है जो कि आपकी सेल्स को किल करती है, जो आपके इन्फेक्टेड सेल्स होती हैं वगैरह वगैरह। तो ये दो बातें तो आपको इम्यूनोलॉजी जब आप पढ़ते हैं तो मैक्रोफाज के बारे में दो बातें तो आपको याद ही होनी चाहिए। In the presence of immobilized anti C D three antibody use किया गया और चार डिफरेंट कंडीशन दिया है। सी डी थ्री क्यों किया गया है? क्योंकि यहीं पर इस बात को समझ लीजिए, और एक जब आप मेरे पुराने लेक्चर्स को देखेंगे तो वहां पे आपको मिला है कि मैंने सी डी क्या है पर्टिकुलर। सी डी जो होता है, जितनी भी आपकी इम्यून सेल्स होती है उनका एक मार्कर होता है। मार्कर कहाँ पर होता है? सरफेस पर होता है उनकी, ठीक है। क्लस्टर ऑफ डिफरेंशिएशन इसको बोला जाता है, ठीक है। और ऐसे क्वेश्चन JNUEE में पूछे गए हैं, वहीं का क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया था। तो आपके बहुत सारे ऐसे होते हैं, सी डी नाइनटीन होता है, सी डी थ्री होता है, राइट, ऐसे करके ढेर सारे होते हैं। तो पर्टिकुलर उसमें कुछ चीजें हैं जो आपको याद रखनी पड़ेगी। तो यहाँ पे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जो आपका सी डी थ्री होता है, ये ऑल टी सेल्स का मार्कर होता है बच्चों, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसी वजह से जब आप पर्टिकुलर टी सेल्स को आइसोलेट करते हैं तो आपकी एंटीबॉडी सी डी थ्री से टैग होना जरूरी है। बाकी जब आपका पर्टिकुलर उसमें जाएंगे तब आपका C D four, C D eight आएगा। सी डी फोर जो कि आपका टी हेल्पर का होता है और सी डी एट जो होता है ये आपका साइटोटॉक्सिक का होता है, राइट। अब यहाँ तक बात आपको क्लियर हो गई है। यहाँ पे उन्होंने चार डिफरेंट कंडीशन दिए हैं। अब आपसे पूछ रहा है कि three round to induce T helper cell differentiation identify by cytokine express किया गया है, which one of the following is the most likely combination of predominant cytokine expression in this culture. अब आपको क्या करना था, आपको वही वाली स्टोरी यहाँ पे रिकॉल करनी थी, यानी कि एंटी I L four और I L twelve. तो I L twelve यहाँ पे अगर आप देखेंगे जाके तो I L twelve जो है, इसको थोड़ा सा मुझे वापस से क्लीन करना पड़ेगा, नहीं तो आपको नहीं समझ में आएगा। ये देख लीजिए, तो I L twelve यहाँ पे जब आपका बन रहा है तो टी हेल्पर वन की तरफ लेकर जा रहा है और टी हेल्पर वन जो है वो इंटरफेरॉन गामा को सिक्रीट कर रहा है, राइट। तो यानी कि जब आप इसके तरफ जाएंगे तो सेकंड ऑप्शन में क्या हो जाएगा, I L twelve हो जाएगा। तो यानी कि इसका जो करेक्ट ऑप्शन आपका बनेगा इंटरफेरॉन गामा बनेगा, ठीक है। इसी तरीके से जब आप टी जी एफ की तरफ जाएंगे, ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर आपका टी रेगुलेटरी के लिए था, राइट, टी रेग के लिए था, और टी रेग जो था वो आपका I L ten secrete कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ पे अगर आप जब देखेंगे टीजीएफ बीटा के केस में यहाँ पे उन्होंने क्या दिया हुआ है, I L ten दिया हुआ है उठा के, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ी सी कलाकारी किया है, टीजीएफ बीटा दिया और साथ में I L six, यही पूरा फिगर से क्वेश्चन डिराइव किया गया है, ठीक है। तो कंटेंट शानदार है, इतने से ही आपका सारा काम हो जाएगा, ठीक है। I L six यहाँ पे दिया गया है, तो यहाँ पे जब आप टीजीएफ बीटा और I L six के साथ कॉम्बिनेशन में जाएंगे तो ये आपकी I L seventeen का पॉपुलेशन हो जाएगा और I L four और एंटी इंटरफेरॉन गामा यानी कि आपका I L four हो जाएगा। तो यहाँ तक आपको बात क्लियर हो गई होगी। थोड़ा सा मतलब कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है बट ठीक है, इस पे कमांड करिए, ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करिए, राइट। और ये पर्टिकुलर चार्ट को आप याद कर लेंगे तो बहुत अच्छी बात है, राइट। तो यहाँ पे दो क्वेश्चंस को हमने सॉल्व किया JNUEE में, आराम से हमारे क्वेश्चंस लग गए। अब इसी बेसिस पे एक क्वेश्चन आपका और भी पूछा गया है, ये भी थोड़ा सा अलग लेवल का क्वेश्चन है, इसको भी हम समझ लेते हैं कि आपका इंट्रासेलुलर पैथोजन है जो कि कोई डिजीज कॉज करता है, associated with host anti inflammatory response, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, please suggest which one of the following may serve as an effective therapeutic approach, मतलब आपका कोई पैथोजन है इंट्रासेलुलर, आपको उसमें ए, कौन सा अप्रोच आप यूज करेंगे, ठीक है। अब इसके लिए आपको थोड़ा सा बैक में जाके ये पर्टिकुलर फिगर मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपका बैक्टीरिया है, ठीक है। टी हेल्पर टू रेस्पॉन्स जैसे मैंने आपको बताया वर्म्स के केस में होता है। वर्म यानी कि आपके पैरासाइट, यही तो बोलोगे, पैरासाइट यानी कि आपके एक्स्ट्रा सेलुलर होते हैं, ठीक है। और बैक्टीरिया जो होते हैं ये मोस्टली आपके इंट्रा सेलुलर होते हैं, ठीक है। ये दो बातें याद रखिएगा। तो इंट्रासेलुलर के केस में आपका टी हेल्पर वन रिस्पॉन्स आता है, एक्स्ट्रा सेलुलर के केस में आपका टी हेल्पर टू आता है। टी हेल्पर टू जब आता है तो थोड़ी बातें हैं, ये I L five अगर याद रखेंगे तो आपके इस्नोफिल पॉपुलेशन को इंक्रीज करेगा, इस्नोफिल्स जाके आपका एलर्जिक रिस्पॉन्स वगैरह करता है, राइट। तो ये आपका हो गया I L four, I L thirteen, I G antibody और ये इक्वल टू जाके आपका मास्ट सेल, ठीक है। थोड़ी सी अपर लेवल की बातें हैं, आ जाती है तो बहुत अच्छी बात है। और T alpha T helper one population आपका क्या करेगा, आपका इंटरफेरॉन गामा सिक्रीट करेगा और टीएनएफ अल्फा को सिक्रीट करता है, ठीक है। ये क्या करेगा, अल्टीमेटली मैक्रोफाज को एक्टिवेट करेगा। मैक्रोफाज आपका क्या है, फैगोसिटिक सेल्स है, जो कि आपकी जो आपकी गंदी सेल्स होंगी उनको रिकॉग्नाइज करेगा, उनको किल करेगा। कैसे किल करेगा, रॉस को इंक्रीज करेगा या रिएक्टिव ऑक्सीजन नाइट्रोजन को स्पीसीज को इंक्रीज करेगा। इसकी डिटेल मैकेनिज्म मैंने आपको बता रखी है। तो वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई हुआ है। तो यानी कि अगर आपका इंट्रासेलुलर पैरासाइट है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, सिंपल सी बात यहाँ पे यही पूछी गई है। इंट्रासेलुलर आपका पैथोजन है, तो सबसे दो बातें आपका ज्ञान होना चाहिए। इंट्रासेलुलर क्या होता है, जैसे यहाँ पे देख लीजिए, इंट्रासेलुलर बैक्टीरिया और वायरस, एक्स्ट्रासेलुलर आपके पैरासाइट होते हैं, राइट। इस बात को याद रखिएगा, एक एक लाइन में इसमें डिजीज है, सॉरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और auto immune disease I L seventeen होता है और फंगस, ये मैंने थोड़ा सा हाईलाइट करना भूल गया था। फंगस के केस में भी आपके जो होते हैं वो I L seventeen population increase होती है। तो इन बातों को आप याद रखेंगे। तो अब हम यहाँ पे इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आपका क्या अप्रोच होगा, तो इंट्रासेलुलर पैथोजन है तो आपको मैक्रोफाज को एक्टिवेट करना है, यानी कि आपको ट्रीटमेंट देना होगा मैक्रोफाज एक्टिवेटिंग एजेंट, ठीक है। तो यहाँ से ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तीन क्वेश्चन यहाँ पे JNUEE में पूछे गए हैं और तीनों क्वेश्चन मैं कहूँगा बहुत ही डेफिनेटली ऑसम लेवल के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं। ये तो मैं स्टार स्टार है, ये तो क्वेश्चन तो मुझे मैं नहीं मानता कि, कि बिना डिटेल में जाके आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, और ये भी क्वेश्चन आपका उसी लेवल जैसा था, राइट। तो इतनी बातें थी। तो बाकी यहाँ पे आपको कुछ कंटेंट और मिलते रहेंगे, कुछ और क्वेश्चंस के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बट बेसिकली अभी हमने यहाँ पे इम्यूनोलॉजिकल पार्ट को देखा और हमने जेल वाले पार्ट को देखा, तो दोनों ही पार्ट को आप अच्छे से तैयार करेंगे, राइट, जिससे कि आप यहाँ पे और भी चीजें देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर टॉपिक था। बाकी इसके अलावा भी और भी हम आपको कंटेंट आपको दिया जाएगा। बाकी इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए अगर आपको अच्छी लगे, ठीक है, और पढ़ाई करिए जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.